हेलो गाइस, हम बात करने वाले हैं एथोस के बारे में। इस कंपनी का quarter three F Y twenty three का रिजल्ट आ चुका है सामने। कैसा रहा इस कंपनी का रिजल्ट और क्या इस कंपनी ने डिविडेंड दिया है कि नहीं, इसी के बारे में डिस्कशन करेंगे आज की इस वीडियो में। तो वीडियो को ज़रूर से एंड तक देखते रहना। एथोस लिमिटेड इस कंपनी की बात करें, कंपनी यहाँ पर से वॉच सेगमेंट के अंदर कामकाज करती है, प्रीमियम वॉच सेगमेंट में। स्टैंडर्ड रिजल्ट इस कंपनी का प्रेजेंटेड है, सारी अमाउंट्स लैक्स के अंदर बताई गई है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर रिजल्ट को कंपेयर करेंगे, ये इस क्वार्टर का रिजल्ट, ये पिछले क्वार्टर का रिजल्ट है, ये पिछले साल सेम क्वार्टर का रिजल्ट देखने को मिलता है। कंपनी की इनकम की बात करें तो revenue from operation and other income को मिलाकर कंपनी का टोटल इनकम इस क्वार्टर के अंदर twenty three thousand three hundred eighty point seven seven lakh rupees का कंपनी का टोटल इनकम है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी की इनकम में एक अच्छा जंप देखने को मिल जाता है। बाकी इस कंपनी के एक्सपेंस की बात करें तो purchase of stock in trade and अलग अलग बहुत सारे एक्सपेंसेस को मिलाकर कंपनी का टोटल एक्सपेंस यहाँ पर twenty thousand six hundred forty four point zero one million rupees का देखने को मिलता है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर जिस प्रकार से कंपनी की इनकम बढ़ी है, वैसे वैसे कंपनी के एक्सपेंस भी बढ़ते हुए नजर आ जाते हैं। बाकी इस कंपनी के नेट प्रॉफिट की बात करें तो टैक्स एंड एक्सपेंशन आइटम काटने के बाद कंपनी का two thousand fifty seven point forty three million rupees का कंपनी का टोटल नेट प्रॉफिट देखने को मिलता है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी के नेट प्रॉफिट में एक अच्छा जंप देखने को मिल जाता है। बाकी इस कंपनी के ईपीएस अर्निंग पर शेयर की बात करें तो वो यहाँ पर से नाइन पॉइंट फाइव रुपीज़ पर ट्रेड हो रहा है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी के ईपीएस में भी एक अच्छा जंप है। ओवरऑल यहाँ पर से इस कंपनी का रिजल्ट एक डिसेंट रिजल्ट है, एक्सपेक्टेशन के मुताबिक कंपनी ने रिजल्ट प्रेजेंट किया है। अभी देखना पड़ेगा कि यार बाजार का इस पूरे रिजल्ट को लेकर क्या रिएक्शन रहता है। बाकी यार ये कंपनी के शेयर में वैल्यूएशन वाइज आप लोग देखने जाओगे तो ठीक ठाक वैल्यूएशन के ऊपर कंपनी का शेयर ट्रेड हो रहा है, ना बहुत महंगा ना बहुत सस्ता, इस प्रकार का फेयर वैल्यूएशन के ऊपर अभी कंपनी का शेयर है। मेरा यहाँ पर सलाह ये रहेगा कि आप लोग इन्वेस्टेड हो तो होल्ड रख सकते हो, बाकी यार न्यू इन्वेस्टमेंट करना है तो यार बहुत ही ज़्यादा रिस्क है, रिस्क आप लोग लेना चाहते हो तो यार नौ सौ साठ रुपये का लेवल है, साठ, आठ सौ साठ रुपये का लेवल और सात सौ पचास रुपये का लेवल, ये तीन लेवल्स है जहां पर खरीदारी करने के मौके है। बिकवाली करना चाहते हो शॉर्ट टर्म का सबसे पहला टारगेट रहेगा आप लोगों का एक हज़ार पंचावन रुपये का लेवल और ग्यारह सौ चौबीस रुपये के लेवल्स के ऊपर बिकवाली करके चल सकते हो, ठीक है। तो ये था हमारा ओपिनियन इस कंपनी को लेकर। तो बस आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। गुड बाय, गुड बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट डे में। Good bye.